नमस्कार, स्वागत है आपका Absolute India News में पेश है बॉलिवुड की ताजी सुर्खियां इन दिनों दिपिका पदुकॉण अपनी अपकमिंग फिल्म प्रोजेक्ट के की शूटिंग में बिजी है हाल ही में खबर आई थी कि शूटिक के दौरान दिपिका पदुकॉण को दिल की धड़कन बढ़ने की शिकायत होने लगी जिसके बाद उन्हें तुरंद हॉस्पिटल में भरती किया गया एक न्यूस पोटल से बात चीत करते वक्त प्रोड्यूसर अश्वनी दप ने इसकी असली बज़े बताई उनका कहना था कि कैनल जाने से पहले दिपिका कोविट से पीड़ी थी यूरोप जाने के बाद वो तुरंद शूट पर हैदराबाद आई जिसके बाद उनके बीप के लिए ले जाया गया सूपरस्टार सल्मान खान और पुजा हेवडे की फिल्म भाई जान की शूटिंग अभी हैदराबाद में चल रही है इस फिल्म का सल्मान खान के फैंस को बेसबरी से इंतजार है ताजा खबरों की माने तो इस फिल्म के एक गाने में साउट के दार कैमियों होगा उन्होंने इस सौंग का हिस्सा बनने के लिए हामी भी भरती है भारती महिला क्रिकेट टीम की पूब कप्तान मिताली राज की बायो पिक शाव बाश मिटू का ट्रेलर रिलीज हो गया है इस फिल्म में तापसी पन्लू मिताली राज की भूमी का निभा की नजर आएंगी 15 जुलाई को सिनमा घरों में दस्तक देने वाली इस फिल्म में पुरुष प्रधान खेल में अपनी जगे बनाने वाली मिताली राज के बच्पन से लेकर क्रिकेटर बनने तक के संघर्ष को दिखाया गया है बॉली गुद के मशूर ट्रड्यूसर डारे अदालत में मामला दर्च कराया है शनिवार को मामली की सुनवाई करते हुए रांची सिविल कोट इस्तित कमर्शिल कोट ने फिल्म के प्रड्यूसर को निर्देश दिया है कि 24 जून को रिलीज से पहले 21 जून को अदालत में फिल्म दिखाने की व्यवस्था की जाए कुछ दिनों पहले रनबीर कपूर की अपकमिंग फिल्म शमशेरा का फ़स लुक इंटरनेट पर लीख हो गया था अब निर्माताओं ने आधिकारिक तौर पर फिल्म से रनबीर के लुक का पोस्टर साजा किया है और रिलीज की तारीक की भी घोशना की है ये फिल्म 22 जुलाई 2022 को रिलीज होने वाली है अब आलिया भट ने अपने शोचल मेडिया पर रनबीर के शमशेरा के फ़स लुक पर कतिक्रिया दी है डालिये नजर आलिया की इस पोस्ट पर